देखिए हम पढ़ने वाले हैं जर्नल मीटिंग। ध्यान दीजिएगा, बहुत सिंपल चैप्टर है, बहुत ही सिंपल। लेकिन इस चैप्टर को मेरे को, मुझे कई बार लगता है ये प्रैक्टिकल क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं इसमें से, केस स्टडी बेस भी। जर्नल मीटिंग, मीटिंग का मतलब होता है मिलना। अब सर हम किसकी बात कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा किस मीटिंग की बात चल रही है। मान लीजिए एक एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है, एक एक्स वाई जेड लिमिटेड एक कंपनी है और आप शेयर होल्डर हो, आप शेयर होल्डर, और आप जितने भी शेयर होल्डर हो आप सभी ने कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। आप शेयर होल्डर सभी ने मिलके कंपनी के अंदर पैसा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है और जो आप सभी ने इन्वेस्टमेंट किया है उसे हम बोलते हैं आप सभी ने इस कंपनी के अंदर कैपिटल लगाया है। सिंपल सी बात है, बिल्कुल बेसिक तरीके से समझो, बिल्कुल स्टार्टिंग से लेके चल रहे हैं। तो आप शेयर होल्डर हो, आपने कंपनी में पैसे लगाए तो आपका माना जाएगा आपने क्या करा, इन्वेस्टमेंट मतलब कैपिटल। और आप सभी, आप सभी कंपनी के कौन माने जाओगे? आप सभी एक तरीके से कंपनी के हो ऑनर, आप सभी कंपनी के हो ऑनर। तो भाई कंपनी के ऑनर के पास बहुत सारे अधिकार होते हैं। आप अगर कहीं आपके दुकान आपका है तो उसके हिसाब से, एक सेकेंड।
बच्चे कह रहे हैं सर कौन सा चैप्टर पढ़ा रहे हो आज, छोड़ो चैप्टर वेप्टर छोड़ो, कुछ बात से सीख लेते हैं, वही काम आएगा। चैप्टर वेप्टर करके क्या करेंगे आज, है ना। तो मैं क्या बता रहा था कि आपकी कंपनी और आपने कंपनी में क्या लगाया, पैसा लगाया, पैसा लगाया that is capital, और आप इस कंपनी के कौन हो, ऑनर। लेकिन दुख की बात यह है आप इस कंपनी के ऑनर होते हुए भी ना आप कंपनी के अंदर कुछ नहीं करते, कंपनी का सारा देख रेख करने की जिम्मेदारी किसी और को दे दी जाती है। यानी कंपनी के अंदर जो देख रेख करता है ना वो दो किस्म के इंसान होते हैं इस कंपनी के अंदर। सर दो तरीके का मतलब, एक होता है हमारा चेयरमैन फाउंडर और एक होता है हमारा board of director, BOD, board of director होता है। ये दोनों कंपनी, इस कंपनी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन होते हैं, जो कंपनी को चलाता है, यानी कंपनी के संचालक भी बोल देते हैं हिंदी में, जो चलाता है। तो सारी मनमानी इसकी चलती है। आपने एक कंपनी का एक शेयर खरीद लिया और बोलोगे मैं मालिक हूं, हटो भाई बैठने दो मुझे, तो भगा देंगे आपको कंपनी में से। तो आप सिर्फ शेयर्स लेके इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि आप जब शेयर्स खरीदते हो ना तो आपका मोटिव ये नहीं होता कि इस कंपनी का मालिक बने, आपका मोटिव होता है कि दस का शेयर बारह में करके बेच दे, यानी प्रॉफिट कमा के निकल जाए। लेकिन फिर भी लॉ अगर ऐसा रहा तो फिर लॉ फिर भी कहता है कि आप मालिक हो और रियलिटी में मालिक हो, आप सभी अपने पैसे मांग लोगे तो कंपनी खत्म ही हो जाएगी फिर तो, है ना। तो आप कंपनी से पैसे मांग नहीं सकते, आपने इन्वेस्टमेंट किया। ये आपके माइंड में बहुत सारे सवाल होते हैं, यार कंपनी कर क्या रही है, क्या कर रही है कंपनी। दूसरा, यार कंपनी का प्रॉफिट क्या हुआ। तीसरा, कंपनी ने क्या चेंज कर दिया मुझे बताया नहीं। यानी अब इसके मालिक हो और आपके मालिक जिस जगह के हो और वहां पे क्या डिस्कशन हो रही है, क्या बदलाव हो रहा है, वो सारी चीजें आपका जानने का अधिकार है। अगर आपको नहीं बताया गया तो आप परेशान हो जाओगे। आप मान लो आपका कोई घर है और घर के आगे क्या चीजें डेकोरेशन हो रहा है वो आपके हिसाब से होना चाहिए, क्या चेंजेस हो रहा है वो आपके हिसाब से होना चाहिए। तो इसी हिसाब से इनके इनके हिसाब से होना चाहिए। तो लॉ ने इनको पावर दी खूब सारी, बोला भैया ये सब जो तुम्हारे क्वेश्चन है ना, दो तीन क्वेश्चन जो है, ये सारे क्वेश्चन तुम्हारे एकदम वैलिड क्वेश्चन है, कंपनी अपना मनमानी ना करे तो एक काम करो ये सब आप जाके पूछो इनसे और ये जवाब देंगे। अगर ये जवाब नहीं देंगे तो हम इसके ऊपर लगाएंगे फाइन, पेनल्टी। और जब ये सब आ जाएंगे तो भाई एक कमरे में थोड़ी आ सकते हैं। तो कंपनी क्या करती है, इनको बुलाती है टाइम टू टाइम पे। कंपनी बुलाएगी तो कंपनी बोलेगी कि भाई टाइम टू टाइम पे एक काम करो आप आ जाओ। तो कंपनी जब इनको बुलाएगी ना टाइम टू टाइम पे, तो इनको एक नोटिस देगी, पहले एक नोटिस देगी कि भाई आजा, तुमने तुम्हारी जो भी रिक्वायरमेंट है हम डिस्कस करेंगे। कहां पे, मीटिंग में। मीटिंग में सभी के सभी आएंगे। इसी को, इसी को बोला जाता है क्या, मीटिंग। मतलब इन सभी को जब मैं बुलाऊंगा, इकट्ठा करूंगा, और कंपनी का जो ये डायरेक्टर है ना, ये इनसे डिस्कस करेगा कि भाई हाँ भाई मैंने ये किया है, हाँ भाई मैंने ऐसा किया है, मैंने ये किया, कंपनी का प्रॉफिट लॉस सब कुछ बताएगा। कौन बताएगा? ये दोनों मेन पर्सन। किसको बताएगा? इसके कंपनी के ऑनर यानी शेयर होल्डर को बताएगा। और ये सारी बातें भी बताएगा, इस साल का प्रॉफिट कितना है, ये सब चीजें क्या है बताएगा। तो बताने के लिए इसको बुलाना तो पड़ेगा ना। तो जिस जगह पे बुलाएगा, जहां पे ये इकट्ठा होंगे, that is आपका वहां मीटिंग हो रहा है। और कौन सा मीटिंग हो रहा है? जनरल नॉर्मल मीटिंग है, ऐसा थोड़ी किसी देश पे अटैक करने के लिए बुला लिया हमने इसको, एक जनरली मीटिंग है हमारा, ठीक है। तो मीटिंग क्या होता है पहले तो ये समझो कि हम इनको बुलाएंगे मीटिंग के लिए, लेकिन कई बार बहुत सारी चीजें होती है, जब हम मीटिंग के लिए बुलाएंगे ना तो इनकी सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है। मीटिंग भी कई तरीके का होता है। एक तो भैया तुम्हें प्रॉफिट एंड लॉस जानना है तो तुम साल के खत्म होगा ना जब, जैसे मान लो इकतीस मार्च खत्म हो गया, तो मैं ऐसा थोड़ी है कि आपको दिसंबर में बुला लूं, इकतीस मार्च से पहले मैं बोलूं आजा भाई फरवरी में तेरे को प्रॉफिट एंड लॉस बता देंगे, पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस कब निकलेगा? मार्च में। तो मार्च के बाद ही बुलाऊंगा, तो मार्च के बाद मुझे बैलेंस शीट बनाने का टाइम दो, तो यानी तीस सितंबर, तीस सितंबर मार्च और तीस सितंबर के बीच में जब भी मेरा बैलेंस शीट बन जाएगा मैं तुम्हें बुला लूंगा। और ये हर साल बुला के मैं बताऊंगा हमारी कंपनी कितना प्रॉफिट कमा रही है। तो हर साल का मतलब एनुअल, तो एक होता है हमारा एनुअल जनरल मीटिंग, ये साल में कितनी बार बुलाऊंगा? एक बार। भाई बुला लिया एक बार प्रॉफिट एंड लॉस, इसके अंदर मेजरली एनुअल जनरल मीटिंग में मैं इसलिए बुलाता हूं साल में एक बार, मेनली मेरा काम क्या है, आपको कंपनी का प्रॉफिट एंड लॉस बताना, डिविडेंड बताना और छोटी मोटी चर्चाएं करना, बस इसलिए। अब बीच में कंपनी को लगता है कि यार नाम बदल ले, बुलाते बुलाना पड़ेगा, तो अब बीच में बुलाना पड़ेगा। और कंपनी को जब जब जरूरत होगी कुछ चीजें बदलाव करने के लिए तो इनसे पूछने पड़ेगा। पूछने के लिए ऐसा नहीं फोन पे पूछ लेंगे, बोलेंगे आ जाइए मीटिंग के अंदर फिर बात करते हैं। तो जब बीच में कोई भी जरूरत पड़ती है कंपनी को और बार बार बुलाएगी आपको, आ जाओ भाई आ जाओ आ जाओ आ जाओ, उसको बोलेंगे ईजीएम, Extra ordinary general meeting, extra ordinary general meeting, उसको क्या बोलते हैं हम? ईजीएम। एक्स्ट्रा मतलब एजीएम तो भाई साल में एक बार होगा, ईजीएम साल में कितनी बार हो सकता है? No limit. वैसे बोला गया है कि 45 दिन के, ऐसा नहीं है 45 दिन बाद ही बुलाना है, जैसे अभी ईजीएम बुलाया फिर 45 दिन के बाद, और जब आपको बुलाया जाता है तो बुलाने के लिए आपको क्या दिया जाता है सर? नोटिस। अब मैं आपको बोलूं, नोटिस दे दूं कि कल आ जाना जल्दी से मीटिंग में, तो ऐसा नहीं चलेगा। मैं आपको एकदम से कोई बता दे, बोले कल पेपर है जा भाई लिख के आ, ऐसा नहीं होता। डेट शीट भी आपका एग्जाम में क्या आता है, टाइम तो देता है ना। ऐसा ही नोटिस में आप किसी को बुलाओगे तो नोटिस आपको 21 दिन, नोटिस के अंदर आपको कितने दिन पहले इसको बताना पड़ेगा? 21 दिन पहले। 21 दिन पहले बोलेंगे भाई आना है और 21 दिन के बाद डेट होना चाहिए, 21 दिन से पहले बुला नहीं सकते इसको। यानी इन विचारों को सोचने समझने का टाइम दो 21 दिन, और क्लियर 21 दिन होता है। मतलब जिस दिन मैंने पोस्ट किया वो दिन काउंट नहीं होगा, जिस दिन आपके पास पहुंचा वो दिन काउंट नहीं होगा, क्लियर 21 डेज नोटिस दिया जाएगा। जब नोटिस देंगे तो आएंगे। अब हो सकता है इसमें से आलसी बंदे भी हो, कोई आ रहा है कोई नहीं आ रहा, भाई मेरा मन नहीं कर रहा जाने का। तो मीटिंग का रूल है कि भाई पता चला क्या कंपनी की रेपुटेशन इतनी खराब है कोई आया ही नहीं, तो अकेले ये किसको बताएगा? अगर कोई आया ही ना मीटिंग में तो जो ये चेयरमैन है ये सारी बातें किसको बताएगा? खाली टेबल चेयर को तो थोड़ी ना बताएगा कि भाई कोई बात नहीं कोई नहीं आया मैं अपना काम खत्म कर रहा हूं, रिकॉर्डिंग शूट कर भाई मैं बोल देता हूं कि इतना प्रॉफिट था इतना लॉस, तो ऐसा तो नहीं हो सकता। तो भाई इसके लिए भी रूल है कि कम से कम 5 या 15 या 30, डिपेंड ऑन सिचुएशन। मैं 5 का एग्जांपल है, 5 व्यक्ति अगर बैठे नहीं है ना सामने मीटिंग में, मीटिंग स्टार्ट नहीं होगा। और जितने मिनिमम रिक्वायरमेंट है इसको बोलते हैं कोरम। इसको क्या बोलते हैं? कोरम। कोरम का मतलब जितने व्यक्ति हैं वो सामने बैठे होने जरूरी है, अगर वो बैठे हुए नहीं है तो मीटिंग नहीं होगा। यानी एक होता है मिनिमम कोरम। कोरम का मतलब क्या है सर? एक मिनिमम व्यक्ति रिक्वायरमेंट है सामने बैठा हुआ होना चाहिए तभी मीटिंग स्टार्ट हो सकता है, अदरवाइज नहीं होगा। मैंने नोटिस दिया कि भाई आजा मीटिंग पे, कोई आया ही नहीं, मेरा मीटिंग तो कैंसिल हो गया। फिर ये मीटिंग नेक्स्ट वीक उसे बोला जाएगा मीटिंग को हमने कैंसिल नहीं करा, पोस्टपोन कर दिया, अर्जेंट कर दिया। नेक्स्ट टाइम पे फिर से हम उसे बोलेंगे भाई अब प्लीज अब आ जाना, अब छुट्टी मत करना। अगर हम मीटिंग कंडक्ट नहीं कर पाए, सरकार हमारे ऊपर फाइन लगा देगी 1 लाख रुपए का। क्यों नहीं करा मीटिंग कंडक्ट? सरकार पर डे का 5000 रुपए फाइन लेगी हमसे, तो गवर्नमेंट फाइन लगाएगी। इसलिए मीटिंग करना क्या है, कौन सा मीटिंग? एनुअल जनरल मीटिंग। और इसी से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो सर कोरम क्या होता है?
जो मिनिमम व्यक्ति चाहिए हमें। नोटिस क्या है? आपको बुलाने के लिए समय जो दिया गया, ठीक है। अब इसके बाद आपका मन नहीं कर रहा, क्योंकि मीटिंग में ना बड़ी सारी चीजें खाने पीने की भी मिलती है, और ये बेसिकली ऑडिटोरियम में होता है। ऑडिटोरियम अब तो बहुत सारे हो गए, दिल्ली के अंदर देखोगे तो कॉनॉट प्लेस में बहुत सारे ऑडिटोरियम है, तो वहाँ जाएँगे, वहाँ सब बैठेंगे, सब कुछ मिलेगा, खाना पीना, और आपको सारी चीजें समझाया जाएगा, एकदम पूरी खातिरदारी हो। मालिक हो भाई कंपनी की, आपका इतना हक तो बनता ही है। तो आप क्या करते हो, कई बार मान लो आपको लगता है कि भाई मीटिंग में मुझे जाना चाहिए, आपने बहुत सारा पैसा लगा रखा है, आप आ नहीं पा रहे, आप बीमार पड़ गए, बोला यार मेरे को मीटिंग में तो जाना नहीं है, जाना है और मैं तो बीमार पड़ गया, कैसे जाऊँ मीटिंग में? आप ना ऐसा कर सकते हो, एक लेटर पे लिख दो और अपना किसी एम्प्लॉय को, अपने किसी दोस्त को भेज सकते हो कि भाई एक काम कर, मैं तो नहीं जा पाऊँगा, मेरी हालत ठीक नहीं है, बस तू सुन लियो वहाँ पे और मुझे बता दियो क्या क्या हुआ, तू चले जा मेरे बदले। यानी मैं अपने बदले किसी और को क्या भेज सकता हूँ मीटिंग में? जी हाँ, आप अपने बदले किसी एक को भेज सकते हो। और जो एक अपने बदले जो भेजा है ना आपने, उसको बोलते हैं प्रॉक्सी। उसको क्या बोलेंगे? प्रॉक्सी बोलेंगे, ठीक है। उसको क्या बोलेंगे? प्रॉक्सी। तो तीन चार बातें मैंने डिस्कस किया। एक होता है हमारा नोटिस, कोरम, मीटिंग क्या है, मीटिंग कब होता है हमारा, फाइनेंशियल ईयर एंड होने के कुछ टाइम तक के बाद मीटिंग हो जाता है। तो जनरल मीटिंग हर एक कंपनी को कितने तरीके की मीटिंग है? बेसिकली दो तरीके का मीटिंग है। कौन कौन सा? एक जनरल मीटिंग, एक annual general meeting. Annual general meeting क्या होता है हमारा, जो कि हर साल होना होता है, और जो जनरल मीटिंग सिर्फ एक्स्ट्रा ईजीएम बोलते हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग वो होता है। अब नोटिस देने के भी कई सारे प्रकार है, आपको ईमेल कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं, तो गवर्नमेंट ने बोल दिया ऐसे भी बुला सकते हो आप, ऐसा नहीं कि आपको डाकिया ही भेजना है उसके पास, तो आप ईमेल WhatsApp के थ्रू भी उसको बुला सकते हो, ठीक है। तो थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट आप दिमाग में पूरा का पूरा ये पिक्चर रखिए। देखिए चैप्टर के अंदर कुछ जान ही नहीं आएगा और इसमें से क्वेश्चन 10 से 15 नंबर का पूछा ही पूछा जाएगा आपका, ठीक है। सर मीटिंग क्या होता है? सिंपल सा मैंने एक इमेज बताने की कोशिश की कि ये देखो, ये जो बैठे हुए हैं यहाँ पे, ये कौन है? ये सबसे टॉप लेवल पे बैठे हुए हैं, कौन है ये भाई साहब? Director, chairman, board of member. इसमें एक बंदा ऐसा होगा जो इसका मुखिया होगा। मुखिया मतलब मेन पर्सन होगा जो इस पूरे मीटिंग का बोलेगा, अनाउंसमेंट करेगा, उसे बोलेंगे इस मीटिंग का चेयरमैन है, ठीक है ना। अब ये सब कौन है? ये सब शेयर होल्डर है, ये सुनने आए क्या बोल रहा है भाई, कितना प्रॉफिट कमाया नहीं कमाया। तो ऐसा ही मीटिंग होता है, इसमें ऐसा कोई खास नहीं है। और मीटिंग जैसा ही होता है, इन सभी को देखो बैलेंस शीट बांट दिया जाता है। इन सभी जो बैठे हुए ना, इन सबको बैलेंस शीट दे देंगे, पी एंड एल दे देंगे, पूरी प्रिंट आउट करके, लो भाई पढ़ते रहो तुम, पूरी बैलेंस शीट और पी एंड एल इनको दे दिया जाएगा। क्योंकि मीटिंग बुलाने का main purpose, annual general meeting का मेन पर्पस होता है डिस्ट्रीब्यूट, सर्कुलेट। क्या करना सर्कुलेट? आपको profit and loss, balance sheet, dividend कितना मिला, सारी चीजें। पहले जब पुराने टाइम पे जब नेट बैंकिंग नहीं हुआ करता था तो हम चेक भी दे दिया करते थे, ये लो भाई चेक ले लो अपने डिविडेंड का। तो ये सभी क्या दे रहे हैं, एक तरीके से इनको बैलेंस शीट डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, ये ले लेंगे और लेके बैठेंगे, आधे घंटे तक बातें सुनेंगे, लेकिन इनको ऑब्जेक्शन भी होगा। अब ये सभी जितने भी बैठे हैं, अब ये कुछ भी बोलता रहा ऐसा थोड़ी ना, इनमें से कुछ लोग बोलेंगे हाँ भाई सही बात है, और कुछ बोलेंगे नहीं भाई ऐसा तो नहीं होना चाहिए। तो कुछ काम में इनमें से जितने बैठे हैं इक्यावन परसेंट लोगों के कंसर्न लिया जाएगा। अगर छोटे मोटे काम हो रहे हैं ना, जैसे मैं डिविडेंड सोच रहा हूं कम बांट दूं, या फिर मैं सोच रहा हूं कि इस बार आ, मतलब कि कुछ ऐसा काम जो कि माइनर काम है, मैं सोच रहा हूं एक नया बिजनेस छोटा मोटा कोई इसके अंदर इनकॉर्पोरेट कर दूं, तो कुछ छोटा मोटा काम होगा तो उसके लिए पास होता है हमारा ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन, जिसको बोलते हैं ओआर। क्या बोला जाता है? ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन। यानी इसमें जितने भी व्यक्ति बैठे हुए हैं ये सब हैंड रेज करेंगे और हम गिन लेंगे भाई अगर सौ व्यक्ति है, इक्यावन बंदों ने बोला कि हाँ भाई ओके, तो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास, बाकी उनचास बच्चे, उनचास जितने पर्सन है वो कुछ नहीं कर सकते। और कुछ काम ऐसे हैं जो बड़े काम है, कंपनी का नाम बदल रहे हैं, ये एक बड़ा काम है, कंपनी का एमओए ऑल्टर करना है, ये बड़ा काम है, तो उसके लिए कंसर्न चाहिए 75%, उसको बोलते हैं एसआर, स्पेशल रेजोल्यूशन। तो 100 में से कम से कम 75 लोग बोलेंगे कि इस काम के लिए एग्री हैं, तब वो काम ये कर पाएंगे। कौन? ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। अगर 75% लोग एग्री नहीं होंगे तो ये काम ही नहीं कर सकते। अब लेकिन यहां पे जो ये हाथ उठा के बोल रहे हैं ना कि हाँ भाई बोल, मैंने इसने बोला कि हम कंपनी का नाम बदलना चाहते हैं, हैंड कितने लोग एग्री है हैंड रेज करें, तो ऐसे इसे बोला जाता है शो ऑफ हैंड के थ्रू मीटिंग करना, शो ऑफ हैंड। लेकिन भाई ये तो गलत है, इसके पास एक शेयर और इसके पास पांच हजार शेयर, लेकिन दोनों की पावर एक जैसी, समझ रहे हो ना। एक ने एक शेयर लेके चला गया मीटिंग में और एक के पास कितने हैं, पांच हजार शेयर, हैंड रेज कर रहा है तो दोनों का एक का एक वोट काउंट और इसका भी एक वोट काउंट। तो ऐसा हो सकता है कि यहां पे पब्लिक जो है वो बोले भैया ऐसे नहीं चलेगी वोटिंग, शो ऑफ हैंड करवा रहे हो मतलब नहीं है, मैंने इतने शेयर खरीदे और मेरे बगल में एक बैठा है, ये भी यही पावर, ये भी, आप वोटिंग बाय पोल करवाओ, मतलब अब जितने शेयर उतने पावर। लेकिन अकेले ये पांच हजार नहीं कह सकता, कम से कम टेन परसेंट जिसके पास शेयर्स होंगे ना कंपनी के, वो ये डिमांड कर सकता है। वोटिंग ऑफ क्या करवाओ, पोल। पोल का मतलब कैसे गिन, मतलब जितने शेयर है उतनी पावर हमें मिलनी चाहिए। तो जब वोटिंग करेंगे तो ये तो कौन कौन से रेजोल्यूशन पास हो सकता है, स्पेशल और ऑर्डिनरी। कुछ काम में स्पेशल की जरूरत होती है, कुछ कुछ काम में ऑर्डिनरी की। अब मान लेते हैं ये सभी टाइम पे आ गए, ये सभी टाइम पे आ गए, सब आ गए ये टाइम पे, चेयरमैन ही नहीं आया बुला के। अब भाई ये वेट करेंगे, पंद्रह मिनट वेट करेंगे ये, उसके बाद बोलेंगे अपने में से किसी को उठाएगा, बोलेगा भाई जिसको कुछ बोलना वोलना आता है खड़े हो जाओ, तुम चेयरमैन बन जाओ, जाओ तुम करोगे अब सारा काम। यानी अगर चेयरमैन नहीं आता तो पंद्रह मिनट के अंदर हम किसी को भी चेयरमैन बना सकते हैं इसमें से उठा के, और वो क्या करेगा, पूरी मीटिंग को कंक्लूड करेगा। लेकिन वो परमानेंट चेयरमैन नहीं बन जाएगा, सिर्फ इसी मीटिंग का चेयरमैन रहेगा, इस बात का भी ध्यान रखना है। मान लो ये आ गए बोर्ड और यही नहीं आए, ऐसा भी हो सकता है, तो इनको आधे घंटे इंतजार करना पड़ेगा। भाई ये नौकर है, मालिक तो ये है, इनको कितने देर तक इंतजार करना पड़ेगा, आधे घंटे। उसके बाद मीटिंग स्टार्ट नहीं होगी, मीटिंग कैंसिल होगी, अगले दिन रखी जाएगी। समझे बात? तो उस केस के अंदर मीटिंग पोस्टपोन। तो चेयरमैन ऑफ बोर्ड मीटिंग मतलब एनुअल जनरल मीटिंग वो भी देखेंगे, उसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछा जाता है। प्रॉक्सी क्या होता है, कोई किसी के बदले आ गया उसके अंदर भी देखेंगे। नोटिस क्या होता है, ये सारी चीजें हम इस चैप्टर के अंदर पढ़ने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। कौन सा chapter, general meeting of share holder के नाम से है। और जितनी मैंने बातें बताई है ना, इसी के आसपास पूरा चैप्टर घूमता है। बस इसके अंदर कुछ फैक्चुअल डेटा आपको पता होना चाहिए, कितने परसेंट है, कितने फाइन है, बस ये चीजें। केस स्टडी बेस इस पे क्वेश्चन काफी पूछा जाता है। तो देखिए आपका चैप्टर क्या था हमारा सर, शेयर होल्डर की मीटिंग किस तरीके से होगी। मीटिंग का मतलब होपफुली आपको समझ में आ गया होगा मीटिंग क्या है, ठीक है। आगे देखते हैं सर हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर। अगर ध्यान से देखें तो सर इसके अंदर पढ़ेंगे एनुअल जनरल मीटिंग। अभी बताया ना एनुअल जनरल मीटिंग क्या होता है। इसके अंदर पढ़ेंगे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग। अब बताओ एनुअल जनरल मीटिंग साल में कितनी बार होगा? एक बार। और ईजीएम कितनी बार होगा? जितनी बार जरूरत पड़े उतनी बार, लेकिन 45 दिन का गैप होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज जनरल में ईजीएम बुला लिया, बोला यार एक काम तो रह गया, दोबारा कल फिर आ जाओ, ठीक है, नहीं, अब 45 दिन के बाद चलेगा ये काम, ठीक है। Procedure of requisition of the valid meeting, meeting बुलाने का तरीका होना चाहिए, कौन बुलाएगा मीटिंग, उस कौन कौन बुलाएगा मीटिंग और किस किस सिचुएशन में। शेयर होल्डर भी बुला सकता है मीटिंग, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर भी बुला सकता है मीटिंग, और गवर्नमेंट को लग रहा है फ्रॉड हो रहा है तो गवर्नमेंट खुद ही बुला लेगा, भाई आ जाओ तुम सारे, बताता हूँ तुम्हारी कंपनी के क्या कारनामे चल रहे हैं, तो गवर्नमेंट भी बुला सकता है। रेजुलेशन कौन कौन से पास होंगे, दो ही रेजुलेशन है बेसिकली, एसआर और ओआर, दो रेजुलेशन होते हैं, कब कौन से रेजुलेशन। तो ये मेन पॉइंट्स हैं जो कि हमें इस चैप्टर के अंदर पढ़ना है। सबसे पहले बेसिकली सिंपल सी चीज देखो कि सर मीटिंग क्या होता है। अब बस मेरा कुछ काम पढ़ना रह गया और आपको सारी चीजें समझ में आएगा। मीनिंग क्या है, फंडामेंटल कॉर्पोरेट, जो भी है fundamental corporate decision making and appoint their representative.
termed director, मतलब मीटिंग के अंदर क्या होता है कि हमें किसको कैसे अपॉइंट करना है, run the company their behalf, मतलब जो शेयर होल्डर थे ना बैठे हुए उनके बिहाफ पे किसको हमें अपॉइंट करना है। The right are ensure by meeting member to the company meeting of the members company called as general meeting. मतलब हम जब मीटिंग बुलाएँगे तो उसके अंदर किन किन बातों पे डिस्कशन होगा, जैसे लाइक क्या टर्म होगा, डायरेक्टर कौन होंगे, और इनफैक्ट इस मीटिंग में यह भी डिसाइड होता है कि चेयरमैन की कितनी सैलरी होगी, डायरेक्टर की कितनी सैलरी होगी, ऑडिटर की कितनी सैलरी होगी, ऑडिटर को निकाल दें या रख लें, पुराना ऑडिटर दोबारा आएगा, तो ये सब डिस्कस किया जाता है। Called as a general meeting, it's required held from time to time, और इसे टाइम टू टाइम रखा जाता है। बेसिक सी चीजें हैं। काइंड ऑफ मीटिंग देखिए कितने टाइप के हैं, वैसे तीन तरीके का होता है, लेकिन मैंने स्पेशली दो तरीके का डिस्कस किया। काइंड ऑफ मीटिंग की बात करें, एक है एनुअल जनरल मीटिंग और एक है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मीटिंग। एक और होता है इट मे नोटेड दैट, एक होता है स्टेचुरी मीटिंग, जब कंपनी नई नई बनेगी, न्यू कंपनी बना, तो उनको बोला जाता है भैया अपने, क्योंकि जब कंपनी बनी है तो कंपनी के अंदर ना तो ऑडिटर होगा ना तो कोई डायरेक्टर होगा, कुछ नहीं होगा। आपने अभी इनिशियल फेज पे पैसे लगाए कंपनी के अंदर, तो अभी कंपनी के अंदर कोई नहीं है, तो कुछ कंपनी के अंदर नए लोगों को अपॉइंटमेंट करने के लिए हम बीच में फर्स्ट टाइम जो मीटिंग बुलाएगी ना कंपनी कि भाई हमारी कंपनी बन गई है, आप सभी ने शेयर में पैसे लगाए, कंपनी इस पे बहुत अच्छे से काम करने वाली है, हमने इस चार्टेड अकाउंटेंट को रखा है, आपको कोई एतराज है, और हमने ये डायरेक्टर रखा है, आपको कोई एतराज है इसमें। ये सारी बातें पूछने के लिए पहली बार जो मीटिंग बुलाएँगे उसको बोलते हैं स्टेचुरी मीटिंग। क्या बोलता है? It may be noted that requirement of statutory meeting report laid down the section 165 of the Companies Act 1956 के अंदर भी था ये, has been dropped by the Companies Act. मतलब पहले report laid down by the section 165 Companies Act 1956 में था, has been dropped by the 13, लेकिन 13 के अंदर इसको बोला अब जरूरत नहीं है, हटाओ। कई बार आ सकता है स्टेचुरी मीटिंग होती है या नहीं होती, 1956 में प्रोविजन था, बोला हटाओ, इसे जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो लिखा हुआ इट मे बी, पुराने अगर कंपनी एक्ट के हिसाब से कोई रूलिंग चल रही है, गवर्नमेंट ने बोला तो बुलाना पड़ेगा। वैसे कितनी मीटिंग है सर? दो मीटिंग ओनली। कौन सी? AGM, EGM.